नागदा से संजेश शर्मा की रिपोर्ट इंदोर जिले के बेटमा थाना शेत्र के ग्राम रावद में आनर किलिंग के तहट भाई ने अपनी ही बहन को गोली मार कर हत्या कर दी मामला लव मैरेज का बताया जा रहा है देपालपुर के बेटमा थाना शेत्र के रावद गाव में एक आनर किलिंग का मामला सामने आया है जिसने परिवार के खिलाव शादी करने को लेकर सगे भाई नहीं अपनी ही बहन को गोली मार दी जिसकी गंबीर हलत में इंदोर रेफर किया गया जहां महिला की मोत हो गई बता जा रहा है कि बेटमा के रावत निवज सुभम जाट ने अपनी बेहन को परिवा के मरजे खिलाव साधी करने को लेकर गोली मारी है मरतका और उसका पती उसी गाव के निवासी है जो साधी के बाद गाव में रह रहे थे जिसे देखकर मरतका के भाई को नाराज गी थी बेटमा से राजेंदर सुर्य उनसी की रिपोर्ट पती पत्नी एक वर से पहले दोनूं ने प्रेम विवा किया था आरी समा से विवा हुआ था उनका और दोनूं खुशी के साथ रह रहे थे इसे बीच कुलदीप अपने घर मिलने माता-पिता से आया हुआ था कुलदीप कहां पर रहता था उसका निवास्टान का पर रहकर महां पर ही प्राएट कंपणी में कारी करते हुए दौनों रह रह थे हो पेले एक ही गाउं के थे यह लोग लोग ऐसे हाई दोनों एक ही गाउं के ऐह लग करेंगे लव मेरेंक, प्रेहं मिर्षा करा हा उसके बाद लवषा हुआ है इनका हारी समास से और एक वर्ष तक करेम्हा सनातमे रह पुछ समध रहा लड़की का आना जाना था फे-6-67 जो जाट समधायस की ती और उसने करीवन पांचे मेने पहले एक राइपुस समाज के खुल्दीब नामग लड़के से लगबेरिश किया तो और वो आरे समाज मंदिर में प्रिक साधिवादी कर लिया था इस बात को लेकर उसका भाई जो गुलकुल का भाई है उसने उसकी घर में भुष करके उसको बोड़ी मादनी सेल में और हम्रोगों स्कॉर्ट पर पहुंचे तो जित्रक परिजन उसको ले जागे एंवाए तरे ज्यासू देते और विटनास्तर पर हम्रोगों ने कारवाई क किया है और प्रास्वी तोर पर इमालों हुआ है कि तो साधी को लेगर के लोग जाट परिवार नराज था और जिसने उसका भाई सुभाम नाम का सफाई है और उसने गोली मारी है जिए मालों परा है अब आधी आई हम लोगों जांस करते है सुचना मिली थी कि ग्राम रावद में गोली गांड हो गया है सुच गटना की सुचना मिलने पर हम अपने पूरे दल के साथ ग्राम रावद पहुचे तो वहां पता चला कि ग्राम रावद की रहने वाली बुल बुल ने जो जाट समाची है राजपू समाच के लड़के से प्रेम विवा कर लिया था, इस बाद से उसका भाई नाराज था, उसके भाई नाराज होकर उसको कनपटी पे गोली मार दी, जिससे वो गंबीर रूप से घायल हो गई थी, उसके ससुराल वाले उसको लेके M.I.H. इलाज के लिए रवाना हुए थे, जहां अस्पताल में पह है, उसको हमने पकड़ लिया है, हम उससे घटना की जानकारी एकत्रित कर रहे हैं,